मैं जा रही हूँ सूखा चिली पनीर बनाने ड्राई। अब मैंने इसको पनीर को करीब करीब आधा के जी है, हम काट लिए हैं। जैसे भी साइज़ में मतलब छोटा बड़ा जो भी साइज़ आपको काटना है काट लीजिए। अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच करीब कॉर्नफ्लावर इसमें, और उसके बाद में इसमें डालेंगे हम एक चम्मच करीब चिली। इसमें मैं एक चम्मच करीब कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। अब मैं इसमें नमक डालूँगी थोड़ी सी। नमक हमको आगे भी डालना है, इसमें थोड़ा ही डालना है। बस, अब मैं इसको मिक्स कर ले रही हूँ। पनीर को इस तरीके से मिक्स कर चुकी हूँ, ऐसे इसमें लगा दी हूँ, जिसमें कि कॉर्नफ्लावर है और ये नमक है और कश्मीरी मिर्च है। इसको मैंने ऐसे ही करीब दो चार मिनट तक रख दिया है। ये पूरा सूखा है, ड्राई है। अब मैं डाल रही हूँ फ्राई पैन में तेल। इसमें मैं दो तीन चम्मच डाल दे रही हूँ। ये चम्मच छोटा है मेरा, बड़ा नहीं है। अब इसको मैं इसको इस तरीके से फ्राई कर लूँगी पनीर को। ये मैं एक तरफ़ से फ्राई कर चुकी हूँ, अब दूसरी तरफ़ से। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का हल्का करना है। इसको अब दूसरी तरफ़ से पलट दे रही हूँ, ऐसे इस तरीके से पलट करके फिर एक दूसरे अलट पलट करके इसको फ्राई कर लेना है। तो ये मेरा पनीर फ्राई हो गया। मैं पनीर को फ्राई कर दी हूँ और मैं इसको प्लेट में निकाल ले रही हूँ। इस तरीके से मैंने फ्राई कर दिया, पूरी तरीके से ड्राई है। अब मैं इसमें तेल डालूँगी थोड़ी सी। इसी फ्राई पैन में तेल डाल देना है, दो तीन चम्मच। ये मैं करीब पाँच छः कली लहसुन और दो तीन मिर्ची और थोड़ी सी अदरक मैंने बारीक काट के रख लिया था। अब मैं इसको फ्राई करूँगी थोड़ा सा, हल्का सा फ्राई करके, क्योंकि पनीर में लहसुन का मात्रा थोड़ा ज़्यादा रहता है तो अच्छा लगता है। ये ड्राई है तो बहुत अच्छा लगता है। पूरा बज, मतलब बाजार की तरह बनाइए। फिर हल्का सा ये बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, कच्चा ही रहना है इसमें, कच्चापन रहता है तभी अच्छा लगता है। अब मैं ये करीब दो बड़ी साइज़ प्याज को ऐसे चौकोर में मैं काट ली हूँ और मैं इसको कढ़ाई में भी डाल रही हूँ। इसको हल्का सा भून ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है बस।
ये प्याज है, प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। मैंने ये ग्रीन प्याज काटा है, ग्रीन प्याज का ये जो आगे का सफ़ेद हिस्सा होता है, ये काट ली हूँ। और ये मैं करीब एक बड़ी साइज़ शिमला मिर्च है, मैं इसको भी काट ली हूँ। इसको साथ में ऐसे भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। चिली पनीर का मज़ा ही है, कच्चापन रहना चाहिए। अब मैं डाल रही हूँ इसमें विनेगर, एप्पल विनेगर है ये, एक चम्मच करीब विनेगर हो गया। मैं इसमें एक चम्मच से डेढ़ चम्मच करीब मैं इसमें एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस डाल रही हूँ। ये चिली सॉस एक चम्मच डाल रही हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सोया सॉस। अब मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटो सॉस। अब मैं इसको मिक्स कर ले रही हूँ इस तरीके से। इसमें मैं डाल रही हूँ काली मिर्च, करीब करीब आधा चम्मच मैंने कूट के इसको रख लिया है। ये काली मिर्च हो गया। मैं इसको अब मैं इसमें थोड़ी सी नमक डाल रही हूँ। नमक अपने स्वाद अनुसार डालिए इस तरीके से। प्याज और शिमला मिर्च तैयार हो गया। अब मैं इसमें इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। पनीर थोड़ा ज़्यादा है, पनीर ज़्यादा रहता है तभी अच्छा लगता है। पनीर ही तो इसको मेन होता है। मैं पनीर को अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। देखिए इसको ऐसे नीचे ऊपर चला कर ये ड्राई और ये मेरा चिली पनीर बन के तैयार हो गया। इसमें ओनियन, हरा ओनियन तो बहुत ज़रूरी है, इसी से तो टेस्ट आता है। मैं ऊपर से इसको डाल दे रही हूँ। अब इसको मिक्स करके दो तीन मिनट तक ओनियन भी हल्का सा इसमें घुल जाए। वाह, एकदम बाजार जैसे चिली पनीर ड्राई बहुत अच्छा बना है। देखिए, इसको खाइए, बनाइए आप लोग और कमेंट करके बताइए। मैं इसमें ऊपर से थोड़ी सी डाल रही कॉर्नफ्लावर, थोड़ा सा इसे जो है कि और गाढ़ापन आ जाता है, अच्छा लगता है।